नमस्कार, कार्यक्रम Jeevan Shaily में आप सभी का स्वागत अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ विश्वबन्धु पाण्डेय। दर्शकों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम अपने इस कार्यक्रम में जीवन शैली से जुड़े विषयों पर बातचीत करते हैं। आज हम अपने इस कार्यक्रम में बेहद खास विषय को शामिल कर रहे हैं, मूर्तिकला और चित्रकला का महत्व। और इस विषय पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ प्रसिद्ध चित्रकार, मूर्तिकार श्री ज्ञानेन्द्र कुमार जी हैं। ज्ञानेंद्र जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
ज्ञानेंद्र जी, आपका बहुत लंबा अनुभव रहा है और आपने देश में ही नहीं विदेश में भी इस कला का प्रदर्शन किया है, मूर्ति कला का, चित्रकारी का प्रदर्शन किया है। तो सबसे पहले हम आज के कार्यक्रम की शुरुआत इस बात से करना चाहेंगे कि आपका मूर्ति कला, चित्रकला की ओर रुचि, रुझान किस तरह से पैदा हुआ और कब से और कैसे इस, इस क्षेत्र की ओर आप आए?
देखिए, माँ और उसकी संतान दोनों का जो संबंध होता है, उस पर अगर आप विचार करें तो माँ ही सब कुछ सिखाती है अपने पुत्र को या पुत्री को, आने वाली संतान को। मेरे साथ जो प्रश्न आपने किया है वो इस तरह से जुड़ जाता है कि जब माँ मुझे दीवालों पर उखड़े हुए प्लास्टर को दिखाती थी,
जी।
झड़ते हुए प्लास्टर को दिखाती थी, जो कि मकानों की सीलन की वजह से आ जाते थे, उनको देख करके वो कहती थी कि देखो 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 उसमें क्या जा रहा है, एक घोड़ा दौड़ रहा है। और मैं गंभीरता से उसको देखता था, ढूंढता था कि मेरी माँ मुझे घोड़ा दौड़ता हुआ दिखा रही है, ये तो कमाल की बात है। देखो देखो देखो, वो आदमी पूजा कर रहा है। तो जो आकृतियाँ तरह तरह की प्रकृति के माध्यम से सामने आती हैं, उस तरीके की आकृतियाँ माँ मुझे दिखाया करती थी।
जी।
और जब मैं टूटी चारपाई पे लेटता था और माँ ऊपर आसमान की तरफ मुझे दिखाते हुए थपकारती हुई सुलाती थी, तो कहती थी देख वो बादल दौड़ रहा है, वो देख वो आदमी उसके पीछे जा रहा है। कितना सुंदर लगता था वो देखने में।
जी।
वो किस समय कैसे मेरे अंदर वो सारी आकृतियाँ बैठ गई, वो कला घुसती चली गई, माँ के द्वारा दी गई वो सारे संस्कार मेरे अंदर इस तरह से समा गए कि कुछ समय के बाद वो फूट करके निकल पड़े, मुझे भी नहीं पता लगा। और उसका आनंद, कला आनंद है, वाकई आनंद है।
और जब आप अंदर से आनंदित होते हैं तभी आपको आनंद आता है, और तभी आपका हाथ चलता है, तभी आपकी लेखनी चलती है, तभी आपका मूर्ति बनाने को चेष्टा करते हैं आप।
बिल्कुल।
तो ये इस तरह से मेरा जीवन प्रारंभ हुआ और मैंने भी चाक लेकर के कुछ बनाना शुरू कर दिया।
जी।
उस चाक को देख देख करके अपनी माँ को दिखाता था। तो ये जो चीज़ें हैं ये संस्कारों से आती हैं। तो जो संस्कार मुझे मिले वो आगे आकर के आपके सामने, समाज के सामने मैंने रख दिए। यही एक माध्यम था मेरे आगे बढ़ने का।
जी। जी, और माँ जो होती है वो सबसे पहली शिक्षक होती है और सदैव शिक्षक रहती है, हमें शिक्षा देती है। जी।
और वो आज भी मेरे मस्तिष्क में घूमती है।
बिल्कुल।
आपके प्रश्न देशबंधु जी, जो आपने प्रश्न किया, एकदम मेरी माँ का चेहरा स्पष्ट मेरी आंखों के सामने आ गया।
जी। और इसी चीज़ से आपके अंदर एक रुझान भी, एक रुचि भी पैदा हुई और आप इस क्षेत्र की ओर आए। सर, आपने लाइफ स्टाइल में, अपने जीवन में इस कला को, इस आर्ट को शामिल किया है, तो आपकी जीवन शैली पर में इसका क्या प्रभाव रहा है इस कला का, चाहे हम चित्रकला की बात करें या मूर्तिकला की बात करें?
बिल्कुल बिल्कुल। प्रभाव तो ये है कि जब आदमी संसार में आता है,
जी।
ईश्वर कहिए या प्रकृति, उसको प्रकृति के बीच में आकर के खड़ा होता है तो सब हर चीज़ उसकी प्यारी होती है, अगर ध्यान से देखे वो तो।
बिल्कुल।
एक मात्र आप एक गुलाब के फूल को ले लीजिए, जिसने रचना इतनी सुंदर की हो, पेटल के अंदर पेटल दे डाल करके कितने कितने सुंदर रूप बनाए हों, या बादलों में किस तरीके का घुमाव डाला हो, या पहाड़ों में उतार चढ़ाव उसने दिखाए हो, तो ऐसी प्रकृति को देख करके अगर मनुष्य को मस्तिष्क दिया है ईश्वर ने,
जी।
तो वो क्यों ना उसको आनंदित होकर के उसका, उसकी नकल करेगा। कला नकल ही है, कल प्रारंभ वो उसी तरीके से करता है। तो वो भावना तुरंत जागृत, और हर एक के अंदर होती है वो भावना, अगर आप देखें तो हर व्यक्ति के अंदर है, उसको सिर्फ समझने की बात है।
जी।
तो इस तरह से मैंने आगे जीवन को बढ़ाया और मैं उसमें कार्यरत रहा लगातार, और उसकी शिक्षा भी मैंने आगे जाकर के प्राप्त की।
जी। आपने चित्रकारी और मूर्तिकला दोनों ही विधाओं में काम किया है।
जी हाँ, जी हाँ।
हम समझना चाहते हैं कि ये जो दो विधाएं हैं, चित्रकारी है, मूर्तिकला है, ये एक दूसरे से अलग हैं, भिन्न हैं या एक जैसी हैं, इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, ये तो विचार उठते हैं, माध्यम आप कोई भी ले लीजिए
जी। बिल्कुल।
और आप देखें, अगर आप ब्रश उठा लेंगे तो चित्र बना डालेंगे, और अगर आप छैनी हथौड़ा उठा लेंगे तो मूर्ति बना डालेंगे, और अगर आप पेन उठा लेंगे तो आप रचना लिख डालेंगे। तो और अगर आप प्रकृति की प्रशंसा करने लगेंगे तो आप सुंदर सुंदर लेख भी लिख सकते हैं। तो ये तो प्रकृति की को उतारने का और मन में भाव जागृत होने का एक माध्यम प्रकृति स्वयं ही दे देती है। मनुष्य जिसके पास मस्तिष्क होगा वो निश्चित रूप से कुछ ना कुछ अपनी कला से उस समाज को, उस संसार को कुछ ना कुछ देने का प्रयास करेगा।
जी, आपने विचारों की बात की, भावनाओं की बात की और अपनी भावनाओं को, अपने विचारों को आपने मूर्ति के माध्यम से, चित्र के माध्यम से प्रदर्शित किया है।
ऐसा।
ज्ञानेंद्र जी, क्या कोई अन्य माध्यम, क्योंकि हम देखते हैं प्रायः लोग नृत्य करते हैं, संगीत में रुचि रखते हैं, कुछ खेल खेलते हैं और अपनी भावनाओं का, विचारों का इजहार अलग-अलग तरीके से करते हैं, तो क्या मूर्ति और चित्र के अलावा भी आपने अपनी भावनाओं को प्रदर्शित किया है?
बिल्कुल साहब, देशबंधु जी, खैर आज का विषय तो जो है वो है ही है।
जी बिल्कुल। जी।
इसके साथ ये है कि मैंने कविताएं भी लिखी,
जी।
मैंने साहित्य भी में भी कुछ कंट्रीब्यूट किया है, मेरे लेख भी प्रकाशित हुए। भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद भारत की सबसे बड़ी संस्था जो विश्व भर में सांस्कृतिक कार्यक्रमों की को पहुंचाती है, उसमें मेरे चित्रों की प्रदर्शनियां हुई हैं, दो दो तीन तीन बार प्रदर्शनियां हुई हैं। और मेरा एक संगीत संध्या भी वहाँ पर हुई है, शाम गज़ल।
जी।
और मैंने जो भी मेरे अंदर कलाएं हैं उससे समाज को जो कुछ भी पहुंचा सकता था मैंने वहाँ पर पहुंचाने की कोशिश करी और उसका मैंने भी आनंद उठाया है और समाज को भी आनंद देने की चेष्टा की है। तो ये मेरा रास्ता रहा है इस क्षेत्र में।
जी। जी, मुख्य रूप से तो आपका चित्र और मूर्ति के प्रति लगाव रहा है।
हाँ, वो ही रहा है जी।
जी, आपने इस कला का, इस आर्ट की शिक्षा आपने कहाँ पर ग्रहण की? हम जानते हैं कि आप विदेश भी गए हैं, इस पर क्या कहेंगे?
हाँ, मैंने कला की शिक्षा शांति निकेतन से की।
जी।
गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर की यूनिवर्सिटी, विश्व भारती यूनिवर्सिटी शांति निकेतन, विश्व भर में ख्याति प्राप्त एक प्रतिष्ठित संस्था है।
जी।
उस धरती पर जब मैंने कदम रखा तो मुझे लगा कि वाकई मैंने कुछ पुण्य कर्म किए होंगे जो मुझे यहाँ तक प्रकृति खींच करके ले आई।
जी।
और वहाँ पहुँचने के बाद मेरी लेखनी भी चल पड़ी, मेरा ब्रश भी चल पड़ा, मेरी मूर्ति भी चल पड़ी। मैंने हर विधा में काम करना शुरू कर दिया।
जी।
और एक आनंद की बात यह है कि जब मैंने आनंद लिया तो हर भवन, वहाँ पर कई भवन हैं, शिक्षा भवन, कला भवन, आ, और भी हैं सारे भवन, संगीत भवन,
जी। जी।
हर कोई मुझे ये चाहता था कि ये हमारे यहाँ का छात्र बन जाए और हमें हमारे साथ कुछ सीखे और कुछ
जी, अब बचपन से ही आप बहुमुखी प्रतिभा के तो धनी रहे ही हैं। जी।
ये मैं तो नहीं कह सकता देशबंधु जी, ये तो <laughs> जो कुछ भी मुझे अंदर से आता था रचनात्मक शक्ति
जी। जी। जी।
मैं समझता हूँ मेरी अपनी नहीं है, ईश्वर जब देता है तो मैं उसको पकड़ लेता हूँ,
बहुत सुंदर।
और जब वो मेरे हाथ में आ जाती है तो मैं उठा करके वो कैनवस के रूप में आपके समक्ष रख देता हूँ, और जब छैनी चल पड़ती है तो वो एक मूर्ति के रूप में आपके सामने प्रस्तुत करता, लेकिन उन क्षणों को मैं जाने नहीं देता। वो क्षण जब क्रिएशन मुझे नेचर गाइड करती है उस समय उसको तुरंत कैच करके मैं उसको किसी भी विधा के माध्यम से समाज के समक्ष रख देता हूँ।
जी।
और वो मैं देखता हूँ कि अगर पवित्र मन से मैं करता हूँ तो वो सब जगह सराही जाती है, उसमें कोई लगा ले लपेट मेरे कार्य में रहता नहीं है।
बिल्कुल। हर क्षेत्र की ओर अगर हम बात करें, हर क्षेत्र के बारे में बातचीत करें, तो हर कोई चाहता है कि मैं इसकी तरह बनूं। किसी ना किसी का कोई ना कोई प्रेरणा का स्रोत ज़रूर होता है। चाहे हम किसी भी कला की बात करें, किसी अन्य अगर हम विषयों की बात करें, तो प्रेरणा का स्रोत एक बहुत बड़ा, आपने अभी बताया, जिक्र किया, माँ तो है ही। इसके साथ ही आपके इस क्षेत्र में कौन आपके प्रेरणा के स्रोत थे, कौन आपकी मोटिवेशन थी जिन्होंने आपको मोटिवेट किया कि आप इस क्षेत्र की ओर जाइए और यहाँ पर इतना बड़ा नाम कमाए आप?
देखिए, मेरा लक्ष्य नाम कमाना नहीं रहा, प्रारंभ से आज तक नहीं रहा।
जी। जी।
मेरा लक्ष्य रहा है जब भी प्रकृति मुझे कोई इंडिकेशन देती है मैं उसको पकड़ता हूँ और जैसा मैं अभी आपको बता रहा था उसको प्रस्तुत कर देता हूँ आप, तो उसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं आती थी।
बिल्कुल।
लेकिन जब मैंने देखा मेरे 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 गुरु, मूर्ति के गुरु राम किंकर वैद्य जैसे विद्वान विश्व भर में प्रतिष्ठित मूर्तिकार, जब मैं उनको मूर्ति बनाते हुए देखता था तो मुझे लगता था मैं क्यों नहीं बना सकता।
जी। जी। बिल्कुल।
और उनके मुंह से निकला एक एक शब्द ऐसा लगता था जैसे नेचर मुझे गाइड कर रही है कि तुम इस क्षेत्र में जाओ। तो मैंने कंक्रीट में भी मूर्तियाँ बनाई, मैंने मेटल में भी मूर्तियाँ बनाई, और मैंने फाइबर में भी मूर्तियाँ बनाई, और छोटी नहीं बड़ी बड़ी आठ आठ फीट सात सात फीट मूर्तियाँ मैंने बनाई।
जी।
और इसी तरह से मैंने चित्र में भी तीस फीट लंबा चित्र बनाया, केदारनाथ का चित्र बनाया। आपदा जब आई थी तो तीस फीट सोलह फीट लंबा पंद्रह फीट लंबे, इस तरीके के मैंने काफ़ी काम किए हैं।
जी। जी।
तो प्रेरणा स्रोत मेरा शांति निकेतन से ही शुरू हुआ, क्योंकि वहाँ पर मुझे हर प्रकार की गुरु के द्वारा दीक्षा मिली और वो मैं ग्रहण करता चला गया और उसका आनंद जो मुझे मिला वो मैं समाज को देता चला गया।
जी। बहुत सुंदर। जी।
यही मेरा लक्ष्य रहा है और इसी में मैंने चेष्टा की।
जी।
विदेश में मैं रहा, विदेशों में जब मैंने देखा वहाँ पर कोई आयु नहीं होती देशबंधु जी,
जी। जी।
अस्सी साल का व्यक्ति भी कैनवस हाथ में लेकर के और ब्रश लेकर के और अपने चित्र बना रहा है। ये नहीं कि बातों में लगे हुए हैं, परिवार में घुसे बैठे हुए हैं।
जी।
अरे एक आयु होती है हर चीज़ की।
बिल्कुल।
ये तो सबसे श्रेष्ठ समय होता है जब आप कहते हैं कि मैं रिटायर हो गया, तब तो वो मस्तिष्क से वो हर प्रकार से बिल्कुल ठीक तरीके से समझे हुए रहता है कि अब मुझे क्या करना है और क्या नहीं करना चाहिए।
जी।
तो जब वो चित्र बनाता है या मूर्ति बनाता है तो उसके अंदर से जो निकलता है वो प्योरिटी के साथ निकलता है। और ये आयु जो है श्रेष्ठ आयु होती है, जिसे कहते हैं रिटायर्ड हो गए साहब हम, वो सबसे बढ़िया विचार करने का, समझने का, समझे समझाया व्यक्ति होता है वो।
बिल्कुल। बिल्कुल। जी।
तो इस तरीके से मैं वहाँ पर भी मैं उन लोगों के साथ काम किया। मैं विश्व के सारे बड़े बड़े चित्रकार और मूर्तिकार आए, उनके साथ मैं मैंने जो भी चित्र बनाए उसमें मैं पीछे नहीं रहा।
जी।
ये ईश्वर की कृपा रही और मेरे देश का सबसे बड़ा मुझे ताकत मेरे साथ रहती थी कि अगर कोई अमेरिकन कोई चित्र बनाता है सोलह फीट लंबा तो मैं बीस फीट क्यों नहीं बना सकता?
जी। बिल्कुल।
अगर मेरे अंदर सामर्थ्य है तो मैं उससे भी अच्छे चित्र बना सकता हूँ।
जी।
तो मैंने इस तरीके की रचनाएं की और सराहा भी गया काम।
जी, आपने बहुत सुंदर कहा कि उम्र की कोई सीमा नहीं होती है।
सीमा नहीं होती इस काम के लिए, कोई सीमा नहीं।
जी, बिल्कुल, जब आप कला के क्षेत्र में या कोई भी काम आप करें। जी।
देशबंधु जी, मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ,
बिल्कुल।
चाहे स्त्री हो चाहे पुरुष हो, चाहे बच्चा हो या जवान हो, कला सीखने की सामर्थ्य हर किसी में होती है और कला प्रस्तुत करने की सामर्थ्य भी हर किसी में होती है।
जी। जी। जी।
उसको जागृत करने की बात होती है, उसको संभालने की बात होती है।
बिल्कुल।
और इसकी आयु कोई ना होने का कारण यही है कि उसकी खुले नेत्र रहना पड़ता है, अंदर से खुले नेत्र होना चाहिए।
जी।
आप अगर मन से पवित्र हैं और आप मस्तिष्क से बिल्कुल प्योरिटी के साथ कोई रचना करना चाहते तो निश्चित रूप से वो समाज को कुछ ना कुछ नई दिशा देती बताएगी, ज़रूर मिलेगी।
बिल्कुल। कुछ ना कुछ देगी और सफलता उसमें ज़रूर मिलेगी। जी। ज्ञानेंद्र जी, आपके भीतर क्या विचार होते हैं जब आप एक मूर्ति को बल-, बनाते हैं? आपने अपनी बताया भी कि केदारनाथ की आपदा आई थी तो आपने उसका चित्र बनाया था केदारनाथ की आपदा का।
हाँ, मेरा मन बड़ा विचलित हो गया, इतनी भी क्या कहूँ उस ईश्वर को, वो अपने आप ही खेल रचता है और अपने आप ही उसका आनंद लेता है
जी। बिल्कुल।
और हमें भी कहता है कि तुम भी देखो संसार क्या है, कभी अहंकार मत करना, कभी अभिमान मत करना।
जी।
तो वो अहंकार और अभिमान का जो तरह तरह के रूप मैंने देखे उसमें कि कोई नहीं होता, चाहे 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 कोई साधक कितना ही बड़ा क्यों ना हो, अगर कुछ होना है तो वो होकर के ही रहेगा।
जी। बिल्कुल।
तो उससे भी हम प्रेरित होकर के समाज को कुछ दें और कोई नई चीज़ उनके सामने प्रस्तुत करें, उसका वो आनंद उठाएँ और उससे प्रेरणा भी लें कि हमें ऐसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो बहुत अच्छा माध्यम है।
बिल्कुल, और समाज में जो घटित हो रहा है उसको अगर आप एक रूप दे सकें तो हमारी पीढ़ी के लिए भी और जो समाज है उसे भी कुछ ना कुछ ज़रूर मिलेगा, वो भी उससे ज़रूर कोई ना कोई सीख हासिल करेगा।
वो उसको
जी।
अरे साहब, अजंता एलोरा
जी।
ये अपना इतिहास भी बताती हैं
बिल्कुल, इतिहास को भी संजो कर रखा है। जी।
और और कला भी दिखाती हैं।
बिल्कुल।
इतनी सुंदर कला, चाहे मूर्ति ले लीजिए या चाहे चित्र ले लीजिए। अब समय समय बदलता है तो कलाकार की एक रूप चित्रों के बनाने के उनके तरीके सारे बदलते चले जाते हैं, वो तो एक अलग चीज़ रही।
बिल्कुल।
लेकिन हर युग में कला ने कोई ना कोई दिशा दी है,
बिल्कुल, समाज को एक दिशा प्रदान ज़रूर की है।
दिशा प्रदान की है और हमारी संस्कृति को दिखाते हुए चले आए हैं पीढ़ियों दर पीढ़ियों।
जी।
वो
और मैं तो समझता हूँ कि संस्कृति का जो प्रवाह है वो कला के साथ-साथ चलता है और कला इसको ले जाती है।
ये यही तो यही तो जीवन का राह दिखाती है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
हाँ, और एक बात मुझे भी याद आती है।
जी। जी।
अब देखिए आज के युग में वो अंतर हो गया।
जी।
आपसे कहिए साहब क्रोध में बना दीजिए एक व्यक्ति को, मैंने कहा लीजिए अभी बनाए देता हूँ।
जी।
मैंने कहा देशबंधु जी जरा आंखें गुस्से में दिखा करके मुझे जरा एक पोज दीजिए, आप एक अपना रूप बना करके मुझे दिखाए।
जी।
मैंने उसकी नकल उतारी और दे दी आपको। ये तो एक तरीका हो गया। लेकिन देशबंधु जी अगर ये तो मैं कॉपी कर रहा हूँ आपकी, नकल कर रहा हूँ, जो कि कैमरा भी कर सकता है, लेकिन अगर मैं सही रूप में क्रोधित हूँ
जी। जी, बिल्कुल। जी।
और उस स्थिति में ब्रश और रंग उठा करके मैं उस कैनवस के ऊपर बना देता हूँ और उस चित्र को बनने के बाद मैं देखता हूँ क्या वो क्रोध, जिस क्रोध की स्थिति में मैंने उस चित्र को बनाया वो उसमें झलकता है या नहीं, तब मैं असली कलाकार हूँ, नहीं तो मैं कलाकार नहीं हूँ।
बिल्कुल।
ये भी एक रिसर्च का एक, ये भी एक खोज करने का एक माध्यम है।
माध्यम है, जी।
हाँ।
वो जो भाव होते हैं, जो विचार होते हैं, वो सामने आ जाएँ चित्र के माध्यम से। कितनी सुंदर बात सर आपने कही है। जी, बिल्कुल।
हाँ, और एक मजे की बात ये, कला को रहस्यमयी ही होना चाहिए।
जी। जी।
कला को रहस्यमयी होना चाहिए। सब कुछ जिसमें स्पष्ट हो जाए वो तो गणित हो गया, आना पाई सब ठीक।
जी।
आप ये देखिए, इस पर विचार करिए, विचारों को बड़े विद्वानों की कही हुई बातें हैं ये।
जी।
तो सब कुछ अगर आप स्पष्ट कर देंगे तो वो तो एक नकल हो गई। लेकिन आप जो आप एक देशबंधु जी हैं, देशबंधु जी उसमें झलकने चाहिए। हर आपके चित्र में देशबंधु जी झलकने चाहिए।
बिल्कुल।
तो वो कब झलकेंगे? जब मन से पवित्र होंगे, जब परिस्थिति आपको उसको बनाने को अग्रेषित करेगी,
जी।
तब वो चीज़ें निकलती चली जाएंगी और एक देशबंधु एक रूप में आपके सामने खड़े हुए हैं, एक ज्ञानेन्द्र कुमार आपके सामने खड़े हुए हैं। आप देखते ही कह देंगे ये ज्ञानेन्द्र कुमार का बनाया हुआ चित्र है, चाहे आप कलाकार हो ना हो।
जी। जी। अभी स्क्रीन पर कुछ चित्र प्रदर्शित हो रहे हैं, ये किस तरह के चित्र हैं और इनको बनाते समय आपके मन में क्या विचार थे, इस पर आप क्या कहेंगे?
तो ये चीज़ वही मैंने कहा कि मुझे कोई प्रेरित नहीं करता। आज मैं सुबह उठा, आपने बताया एक जीवन के साथ जुड़ी हुई चीज़ें, सुबह उठा मैंने देखा सामने मिट्टी पड़ी हुई है,
जी। जी।
तो मैं पहले से कोई योजना नहीं बनाता,
बिल्कुल।
मैं तो पूरा उस प्रकृति पर विश्वास करता हूँ। उसने मुझे गाइड किया, अरे मिट्टी पड़ी हुई, इसे फालतू में पड़ी हुई, इसको उठाओ और इसको बनवा दो।
एक बात हम इसमें जोड़ना भी चाहेंगे, आपका लंबा अनुभव रहा है ऐसा इस क्षेत्र में और धातु से आपने मूर्ति को बनाया है, मिट्टी से बनाया है, जी, पाषाण से या पत्थरों से भी आपने बनाई है, तो मुख्य रूप से आपने इन सभी चीज़ों में किस तरह से काम किया?
हाँ बताइए। मूर्तियाँ बनाई हैं, हाँ अष्टधातु की बनाई है जी, पत्थरों से काटा है जी।
हर क्षेत्र की जो भी ये प्रक्रिया है इस क्षेत्र की, खास तौर से जब हम मूर्तिकला की बात करें तो इसमें जब ये तीनों चीज़ें मिट्टी, धातु और बताएं कि पत्थरों का प्रयोग होता है, तो इसमें कठिन किसको बनाने में कठिनता ज़्यादा महसूस होती है कि हमें लगता है कि ये ज़्यादा कठिन है इसे रूप देना?
देखिए, भावना को व्यक्त करने का माध्यम जब हम कोई भी पकड़ लेते हैं
जी।
तो उसके साथ साथ एक शारीरिक परिश्रम भी जुड़ा होता है।
बिल्कुल, बहुत अच्छी बात। जी।
मानसिक तरीके से तो हम तैयार हो गए,
जी।
हमने सोचा कि साहब आज आज तो मैं दस फीट मूर्ति बनाने की शुरुआत कर ही डालता हूँ।
जी।
मैंने सरिया ली और उसको बांधा, तार से लपेटा, दूसरी सरिया को उसके साथ लपेटा, बांधा और खड़ा कर दिया। लेकिन जब मैंने उस पर सामान चढ़ाना शुरू करा, मसाला चढ़ाना शुरू करा या मूर्ति को रूप देना शुरू करा, तब मूर्ति को रूप देते समय आधारभूत जो उसकी रचना होती है उसमें शारीरिक परिश्रम की भी एक ज़रूरत पड़ती है।
जी।
तो वो दोनों से आपका संतुलित शरीर और मन मस्तिष्क रहना चाहिए।
तो हमें लगता है पत्थरों को जब रूप देते होंगे तो परिश्रम अधिक भी।
पड़ता है, पड़ता है, पड़ता है।
जी। जी। जी।
तो अब देखिए, अब ये दूसरी चीज़ आ गई।
जी।
इतनी फास्ट युग में, इतने तेज दौड़ते युग में आप एक पत्थर को ही काटते रह जाएंगे, तो अब वो वाला समय मेरे ख्याल से अब थोड़ा दिक्कत पैदा करने लगा है।
जी। जी। क्या इसमें तकनीक का प्रयोग भी हुआ है कि जब कुछ मशीनें आ गई हैं जिसे हम रूप दे सकते हैं?
हाँ, उस उसमें उस, उसमें उस टेक्निक का प्रयोग होने लगा है। मशीनों से आप पत्थरों को काट करके काफ़ी हद तक, पहले तो एक चीज़ से थोड़ा ही थोड़ा करके काटा करते थे, आप सधे हुए हाथों से मशीनों के आधार से आप उसका कार्विंग काफ़ी हद तक उसका शक्ल और उसका रूप बना देते हैं।
जी।
कंप्यूटराइज सिस्टम से भी उसको डेवलप कर सकते हैं। लेकिन भावना मिट्टी में ही आएगी,
बिल्कुल।
क्योंकि आप मिट्टी से जुड़े हुए हैं।
माटी की सु-, सुगंध जो है और महक जो है।
सुगंध जो है, जब तक आप उसको अपने हाथ से गूंथ करके नहीं बनाएँगे तो उसमें भावनाएँ डालेंगे।
जी, जी।
मैंने काट दिया पत्थरों को,
जी।
लेकिन पत्थर बोलेगा जब ही जब आपकी आत्मा उसमें समा जाएँगे। एक बड़े मज़े की बात मुझे कही थी, शायद मैंने पहले भी कभी कहा हो ना कहा हो, मेरे गुरु ने कहा था कि तुम कुछ भी बना करके मेरे पास ले आओ।
जी। जी।
मैं अक्सर ये बात बताता हूँ। और मैंने आंवले का पेड़ बनाया और वो पेड़ बनाने के बाद मैंने उनको दिखाया गुरु को, और वो थे विश्व के माने हुए गुरु नंदलाल बोस। उन्होंने जब वो मेरे बनाए हुए पेड़ देखे तो उन्होंने कहा, अरे बहुत अच्छा बनाया है तुमने, और उन्होंने रख दिया और मुझे अपने बगीचे में ले गए और मेरे आँखों पर पट्टी बाँध करके कहा कि जाओ अपने आंवले के पेड़ को पहचानो। मैं नहीं पहचान पाया। तब उन्होंने एक शब्द कहा था कि जिस पेड़ के नीचे बैठ करके तुमने इतने दिन तपस्या करके तुम बना करके लाए, उसी पेड़ को तुम बंद आँखों से अगर नहीं पहचान ना पाए तो तुम, तुमने अपनी आत्मा को तो उसके साथ समर्पित किया ही नहीं। ना पेड़ को छुआ, ना पेड़ का पत्ते के साथ संबंध देखा, ना आंवले के फल का डाल के साथ संबंध देखा, और तुमने पेड़, पेड़ बनाते चले गए तो तुमने मशीन की तरह काम किया, अपनी आत्मा में तो उसको बैठाया ही नहीं।
जी।
कभी भी कोई काम करो उसकी आत्मा में समा जाओ, तब जुड़ करके काम करो। बाहरी तरीके से काम करोगे तो वो चीज़ कभी बोलेगी नहीं,
निश्चित रूप से बहुत बड़ी सीख है। जी।
वो मृत ही रहेगी।
जी।
अगर किसी चीज़ को जीवित रखना है तो अपनी आत्मा से उस कार्य को करो, निश्चित रूप से सफल होगा। चाहे आप वो कैमरे से फोटो खींच रहे हैं, फोटो भी खींचेंगे तो कलात्मक आपके जो विचार हैं वो उमड़ करके आपकी क्रिएशन को एकदम सामने निकाल देंगे। तो ये, ये भावना जब तक आप में नहीं रहेगी तब तक वो सफलता नहीं मिल पाती।
बिल्कुल। जी।
तो इसी तरीके से मूर्ति का है, इसी तरीके से चित्र के साथ है।
बिल्कुल।
चित्र की आप रचना करते हैं, एक कैनवस के ऊपर आप चित्र को बनाने का प्रयास करते हैं तो वो भी उसी तरीके से है। भावना उठे उसे आपको बना लीजिए तो आपका चित्र सुंदर बनेगा, उसी भावना का चित्र बनेगा।
जी। प्रारंभिक स्तर पर अगर हमें इन कलाओं को सीखना हो तो हमें क्या करना चाहिए जिससे हम इस कला को अच्छे तरीके से, चाहे मूर्ति बनाने की कला हो या चित्र बनाने की कला हो, उसे सीख सकें? प्रारंभिक स्तर पर क्या करना चाहिए शुरुआत में?
वैसे देशबंधु जी वो तो नज़र आ जाता है। वैसे मैंने देखा है कुछ लोगों में जन्म से ही कुछ ऐसी चीज़ होती हैं कि पूत के पैर पालने में नज़र आ जाते हैं।
बिल्कुल। जी।
तो कई लोगों को तो मैंने देखा है कि, कि वो उन्हें आता कुछ नहीं है, सड़क का चलता हुआ एक बच्चा है, वो देख रहा है मुझे मूर्ति बनाते हुए,
जी।
तो ज़रूर उसके अंदर कोई बात होगी जिसने इतना समय लगा दिया।
तो उसको देखने की बात है। अगर उसके अंदर वो चीज़ है तो उसकी कला को उभारने के लिए एक विधिवत सीखना तो ज़रूर आवश्यक हो जाता है। वो स्वयं ही कभी किसी वक्त अगर आपने, आपको उसने काम करते देख लिया तो किसी वक्त वो खुद भी मिट्टी कहीं से उठा करके घर में बना करके बनाने बैठ जाएगा।
जी।
और उसको प्रोत्साहित करने के लिए आपको विधिवत थोड़ा बहुत तो उसको राह पर लाना ही पड़ेगा, किसी संस्था के साथ जोड़ना पड़ेगा या किसी गुरु के पास उसको शिक्षा के लिए आवश्यक हो जाएगा अगर उसको उस दिशा में आगे बढ़ना है, क्योंकि आज की बढ़ती दुनिया में प्रतिदिन नई नई वो प्रगति समाज के अंदर देखने को आ रही है, तो इसलिए गति बना करके रखना तो बहुत ही आवश्यक हो जाता है।
बिल्कुल। जी। बहुत ज़रूरी है जी। नई पीढ़ी को आप मूर्तिकला की ओर किस तरह से प्रेरित कर रहे हैं, क्या कार्य आप अभी कर रहे हैं जिससे, क्योंकि हमने देखा कुछ कलाएं जो हैं वो लुप्त हो जाती हैं, लेकिन ये जो कला है ये जीवित रहे, हम सभी नई पीढ़ी को इसका ज्ञान मिल सके, इसके लिए आप क्या कर रहे हैं, किस तरह से उन्हें प्रेरित कर रहे हैं सर?
देखिए, मैंने इस इस दृष्टिकोण, वैसे मैं मैं जो काम करता हूँ वो स्वयं आनंदित होकर के करता हूँ, और जब समाज के सामने प्रस्तुत करता हूँ और समाज उसको पसंद कर ले तब ठीक है, नहीं पसंद करके करे तो मैंने तो आनंद उठा लिया, मैंने तो आनंद उठा लिया और मैं उसको समर्पित कर देता हूँ।
जी। बिल्कुल। जी।
जो कुछ भी उसका दिया हुआ है मैं उसी को वापस कर देता हूँ, ये तो मेरी भावना है। लेकिन मैंने एक अपने निवास पर ही एक मतलब उसका आयोजन किया है गैलरी का, उसका नाम प्रज्ञान कला दीर्घा बनाया है।
जी। जी।
वो प्रचार की दृष्टि से नहीं कह रहा हूँ मैं, अपना जिस जितना भी मैंने काम किया है उसमें प्रदर्शित किया है।
जी। उद्देश्य यही है कि लोग आएं, देखें, नए बच्चे उससे जुड़ें और कुछ सीखें।
आए देख, और और मैं मैं ना, मैं धन का भी लोभी नहीं हूँ।
जी।
मैं हर समय कहता हूँ कि कोई भी मेरे पास आए सीखे अगर, तो मैं तत्पर रहता हूँ सिखाने के लिए।
जी।
तो मैंने जगह, मैंने रास्ते में थोड़ी थोड़ी दूर पर मूर्तियाँ लगाई हैं और विभिन्न माध्यमों से बनाई हुई लगाई हैं। कहीं ब्रॉन्ज की है तो कहीं सीमेंट की है, वाइट सीमेंट है, कहीं ब्लैक सीमेंट है। और उसके साथ मैंने देखा है कि प्रकृति भी उसके साथ अपने पौधों को घुमाती हुई ले जाती है और उसके साथ एक अपना नया लुक दे देती है।
जी।
और उसके साथ मैंने ये भी व्यवस्था की है कि प्रकाश, अंधकार और प्रकाश के साथ उसको चित मूर्ति को किस तरह से सजा करके सामने रखा जाए वो भी उसमें दर्शाया जाता है। तो एक आते हुए एक आनंद, मुझे सुख का अनुभव होता है। और मैं देखता हूँ जो भी मेरे यहाँ आते हैं, कई मेरे आस पड़ोस के लोग आते हैं तो कहते हैं कि साहब हम क्या टहल सकते हैं यहाँ पर, तो वो अपना आनंद उठाते हैं उन चीज़ों से।
जी। जी।
तो गैलरी मैंने बनाई है, उसमें इस प्रकार का सारी योजनाएं रखी हैं।
मूर्ति और चित्रों का प्रदर्शन आपने इन्हें कहाँ पर प्रदर्शित किया है? क्या विदेशों में भी आपने इस प्रदर्शनी का आयोजन किया है?
हाँ जी हाँ, मैंने ऑस्ट्रिया में, यूके में, यूनाइटेड स्टेट में, यूनाइटेड किंगडम में और इंडिया में भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद में तीन बार मेरी चित्रों की प्रदर्शनी हुई है, मूर्तियों की।
जी। जी। जी।
और मेरे संगीत का भी गायन किया एक कार्यक्रम हुआ है जिसमें देश विदेश के सारे लोगों ने उसको काफ़ी आनंद उठाया।
बिल्कुल।
और इंडो फ्रेंच सेंटर द्वारा आयोजित मेरी एक प्रदर्शनी हुई और इंडो जर्मन सेंटर द्वारा मतलब विदेशी उसके साथ मेरी चित्रों की प्रदर्शनी बेंगलोर में हुई।
जी। जी।
इस तरीके से आ, मैं लगातार चित्रों की प्रदर्शनी करता रहूँ और विद्वानों ने उनका उद्घाटन भी किया है।
जी।
जैसे Shrimati Vimla Sharma president of India की धर्मपत्नी और आईसीसीआर के प्रेसिडेंट, चेयरमैन, इन लोगों ने भी काफ़ी मेरी प्रदर्शनियों का उद्घाटन किया।
जी।
कमलेश्वर साहित्यकार, उन्हें भी आनंद आया, वो देहरादून आए, उन्होंने भी मेरी एक कला प्रदर्शनी का उद्घाटन किया।
जी। जी, बहुत सुंदर। और इसी तरीके से आप नई पीढ़ी को सिखाने का प्रयास भी कर रहे हैं। सर, आप स्टूडियो में आए और इतनी अच्छी बातें आपने इस विषय पर की, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका आभार, धन्यवाद।
जी। तो दर्शकों, ये था आज का हमारा कार्यक्रम जिसमें हमने चित्रकला और मूर्तिकला पर बातचीत की। उम्मीद करते हैं आपको ये कार्यक्रम ज़रूर पसंद आया होगा। इसी के साथ आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।